Hey guys, what's up? I hope आप सब भी लोग बिल्कुल ठीक सुरक्षित अपने घर पे होंगे By the way, मेरा नाम है किरन अभी इस टाइम पर ना मुझे काफी अच्छे से ये चीज़ रिलाइस हो चुके कि अभी हाँ, Amazon Flipkart से स्मार्टफोन की डिलिवरी होना शुरू हो चुकी है काफी सारे लोग ऑडर भी कर रहे होंगे Red, Green, Orange, Zone अब कुछ फर्क नहीं पड़ता हर जएगे स्मार्टफोन ऑडर हो रहा है बट मुझे वो सीन भी आदे कि एक टाइम ऐसा भी टाइम आया था जब हम लोग ये डिमांड करने लग गये थे कि यार स्मार्टफोन ना essential items के अंदर डाल देना चाहिए है काफी ज़्यादा फनी लगा था मुझे वो बट anyways लोगों को जरुरत थी तो इसलिए डिमांड हो रही थी बट हाँ अभी सीन क्या हो रहा है कि स्मार्टफोन और तो कर पा रहे हैं कि अभी के टाइम पर स्मार्टफोन के प्राइसेस बढ़ गए हैं तो लोगों के अंदर भी confusion काफी जाला बढ़ गई है कि यार कौनसा फोन खरीदा जाया और कौनसा ना खरीदा जाया इसी वज़े से मैंने काफी जाबा रिसर्च किया और इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को टॉप 5 स्मार्टफोन बताने वाली हो वो भी आप लोगों की प्राइटीज के हिसाब से कि कि किस चीज के अपको कौनसा स्मार्टफोन परचेस करना है वो आज आपके इस वीडियो में मैं बताऊंगी तो बिना कोई टैवेस्ट के शुरू करते हैं आज के हमारे इस वीडियो को अभी जो सबसे पहला स्मार्टफोन में आपको बताने जा रही हूँ यह फोन उन लोगों के लिए सबसे बैस्ट आप्शन होने वाला है जो लोग चाहते हैं कि वो लोग मोबाईल फोन से वीडियोस रिकॉर्ड करें या फिर अपने मोबाईल फोन के फ्रेंट क्यामरा से व्लागिंग वगेरा करना चाहते हैं क्योंकि इस phone की खास बात यही है, मैं फिलाल अभी बात करी हूँ, Realme 6 Pro के बारे में, जिसका फ्राइज है, 18,000 रुपीज फॉर दे 6GB, 64GB वेरियंट, phone की सबसे खास बात मुझे यह लगती है, कि dual selfie cameras दिये हो मैं, और इस dual selfie camera में भी, एक wide angle lens दे रखा है, 8MP का, जो मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया, तो आपकी choice भी यह है, कि आप front camera से vlogging बगेरा करना चाते हो, तो देन यह सबसे अच्छा option है, बट यही इस phone का सबसे खास feature नहीं है, इसके अलावा phone के अदर snapdragon 720G की एक powerful performance आपको देखने को मिल जाएगी, 64MP वाले quad camera setup है, 12MP का telephoto lens भी दिया हुआ, यह भी एक काफी खास feature है phone के अंदर, बस एक चीज की मुझे आपर कमी लगी है यार, कि phone के अंदर amoled panel नहीं है, I mean 18,000 की price में यह phone आ रहा है, तो I guess phone के अंदर amoled panel भी होना चाहिए था, तो अगर आपको amoled display चाहिए थी, then मेरे हिसाब से तो फिर यह आपकी choice नहीं हो सकती है, बढ़ हाँ, अगर आपको camera's में priority है, especially front camera में, अगर आपको wide angle lens चाहिए, then definitely worth to purchase है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले बस एक छोटा सा reminder देना चाहूंगी, देखो अगर आप यह सोच रहे हो ना, कि इस videos में मैं rank wise smartphone बता रही हूँ, नमबर वन वाला phone सबसे best है, then ऐसा बिलकुल भी नहीं है, यहाँ पर मैं priorities के according phone बता रही हूँ, कि कौन से phone में क्या-क्या अच्छे features है, और उनके हिसाब से आप उस phone को purchase कर सकते हो, I hope बात समझ में आगी होगी, तो anyways, अगले phone के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं, अभी इस coronavirus पाली situation में काफी ज़्यादा ऐसी demand बढ़ रही है, कि हमें Chinese product नहीं purchase करना है, यह पहली बार नहीं हो रहा है, पहले भी ऐसा होता था, लेकिन अभी थोड़ा सा scene ज़्यादा बढ़ी है, तो अगर ऐसा कुछ है, then Samsung Galaxy M31, इस phone को आप definitely purchase कर सकते हो, काफी कमाल के features है, सबसे पहली चीज तो मैं बोलना चाहूंगी, अगर आपको एक बड़ी सारी सी battery चाहिए, 6000 mAh तक की, then definitely यही एक smartphone है, जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 16,000 की price में, आपको 6000 mAh की battery देखने को मिलेगी, साथी साथ AMOLED पैनल भी देखने को मिलेगा, phone के अदर, तो यह काफी अच्छी चीज है, बागी इसके अलावा 64 MP के quad camera setup दियो है, 32 MP का selfie camera भी है, लेकिन सारी चीज अच्छी नहीं है, कुछ कमिया भी है phone के अंदर, जिसमें से सबसे पहली चीज तो मैं बताना चाहूँगी, build quality फ्लास्टिक की बनी हुई है, और phone के अंदर, Exynos 9611 chipset देखने को मिलता है, अभी देखो, इस chipset को मैं बोलूँगी, यह एक average तरीके का processor है, जिसमें आप gaming बगेरा तो कर सकते हो, लेकिन अगर आपकी यह demand है, आपको सबसे best processor चाहिए इस price में, देन उसको आप यह नहीं बोल सकते हो, आप gaming कर सकते हो, अच्छे से कर सकते हो, बट बहुत ताबर तोड तरीके से नहीं कर पाओगे, बाकी AMOLED डिस्प्रेश चाहिए, और बड़ी बैटरी चाहिए, अच्छे कैमरा चाहिए, देन डेफिनिटली आप इस फोन को अराम से purchase कर सकते हो, लेकिन स्पेसिफिकली अगर आप लोगों को एक smartphone चाहिए, जिसमें आप काफी अच्छे खासे तरीके से gaming कर पाओ, तो इन शॉट अगर आप लोगों को एक अच्छे खासे प्रोसेसर के साथ कोई smartphone चाहिए, देन मेरे हिसाब से Poco X2B एक काफी अच्छा option आप लोगों के लिए बन सकते हैं, फोन को आई हुए थोड़ा टाइम हो चुका है, लेकिन Snapdragon 730G चिपसेट इस phone के अंदर मिल रहा है, 17,000 के price में, 6GB RAM, 64GB storage दिया हुआ है, तो gaming तो definitely आप काफी अच्छे से कर पाओगे इस phone के अंदर, बट ऐसी बाद नहीं है, सिर्फ प्रोसेसर ही अच्छा है, 64MP वाले quad camera setup है, फोटोस भी काफी अच्छी ले सकते हो, 20 plus 2 megapixel के selfie camera है, honestly बताऊं, जो 2 megapixel का front में दे रखा है न, वो सरफ गिमी के उसका as such को use नहीं है, बट हाँ, वैसे 17,000 की price को देखते हुए, हम ये चीज बोल सकते थे, कि phone में AMOLED डिस्प्ले होनी ही चाहिए थी, लेकिन मैं अपने personal use से आप लोगों को बता सकते हूँ, कि यार फोन के अंदर जो IPS LCD पैनल दे रखा है न, वो काफी प्यारा डिस्प्ले है, I mean मुझे इस फोन का डिस्प्ले परस्मली काफी ज़्यादा पसंद आ है, उपर से 120Hz refresh rate का support भी दे रखा है, बढ़ हां, in short मैं आप एक चीज़ से conclude करना चाहूँगी, कि अगर आपको एक balanced smartphone चाहिए, और gaming अगर आपको आपकी priority है, तिन definitely इस फोन को आप अपनी लिस्ट में आराम से रख सकते हो, और purchase भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप लोगों को 20,000 की price में, ऐसा phone चाहिए कि यार मुझे तो phone में AMOLED पैनल भी चाहिए, in-display fingerprint sensor भी चाहिए, और एकदम glass back के साथ, एकदम चकाचक सा phone हो, दिन मेरे रिजाब से Realme X2 भी काफी सही option है, और दो phone थोड़ा सा price ही है, अठारा हजार की price में आपको यहांपर 4GB RAM, 4GB RAM, 64GB variant देखने को मिल रहा है, बट हाँ, फोन के अंदर snapdragon 730G वाली एक powerful performance आपको देखने को मिल जाएगी, 64MP वाले quad camera setup भी दिये हुआ है, 4000 mAh की battery with 30W का fast charger भी आपको देखने को मिल जाएगा, सारे specification सही है, बट सबसे सही चीज़ जो मुझे लगती है वो है कि AMOLED पैनल with in-display fingerprint sensor आपको इस फोन के अंदर देखने को मिल रहा है, तो हाँ, आप इस फोन को भी आराम से considerate कर सकते हो, और अभी अगर अगले smartphone के बारे में बात की जाए, तो honestly बता हूँ को मैं इस फोन को इतना जादा recommend तो नहीं करूंगी, बट हाँ, कुछ लोग होते हैं जिनको Redmi का smartphone ही पसंद आता है, because of MIUI या और कोई और रीजन भी हो सकता है, लेकिन अगर आपको Redmi का को smartphone पर्चेस करने है, तो 16,000 की प्राइस में आने वाला Redmi Note 9 Pro Max या आपके लिए काफी अच्छा option हो सकता है, overall अच्छा package है, इसने आप रेकर 720G चिपसेट वाली powerful performance देखने को मिल जाएगी, 64 Megapixel के साथ quad camera setup दिया हुआ है, 5020 mAh की battery with 33W fast charging का support आपको इस phone के अंदर देखने को मिलेगा, इन शॉर्ट अच्छा package है, लेकिन क्यों मैं इस phone को recommend नहीं करती हूँ इतना, इसके पीचे reason ये है, कि या इसी का जो छोटा भाई है ना Redmi Note 9 Pro, वो almost similar ही है और इससे धाई हजार उपे जादा ससता है, 14,000 ये price में वो phone मिल जाता है, और difference बहुत ही light है दोनों phone के अंदर, बस इतना सा फरक है कि 33W fast charging का support अगर आपको नहीं चाहिए, और 18W fast charging में भी अगर आप काम चला सकते हो, then मेरे हिसाब से 14,000 में Redmi Note 9 Pro लेना जादा सही होगा, cameras के specification में थोड़े बहुत changes मिलेंगे, I mean 64 की जगे 48, 32 की जगे 16 megapixel, but you know ये सरफ न numbers का फरक है, अगर आप real life में फोटो लोगे ना, तो इतना भी कुछ खास difference नहीं देखने को मिलेगा, तो इसलिए बोल जो 14,000 में Redmi Note 9 Pro जादा अच्छा deal हो सकता है, बाकि आपको क्या लगते हैं, आप भी मुझे comment section में बता सकते हो, तो I hope अभी तक तो आप लोगों को समझ में आहीं चुका होगा, कि आपकी क्या priorities हैं, और आपकी priorities आप से इन पाचों में से, आपको कौन से phone की तरफ जाना चाहिए, अगर आपको इन पाचों में से कोई भी phone समझ में आया है, जो आपकी requirements को एकदम fill कर रहा है, तो आप मुझे comment section में जरूर से बता देना, बाकि अगर इस video सो कोई भी थोड़ी भी help मिलिए, तो यार video को like जरूर से करिएगा, बाकि मैं आपको मिलती हो next video में,